हे गाइस देखो टाटा टाटा के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में अगर हम बात करते हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, तो सर आपके दिमाग में क्या आता है? टाटा मोटर नहीं, लोगों के दिमाग में केवल यही आता है, Tata motor electric vehicle, Tata motor electric vehicle, Tata motor electric vehicle. लेकिन सर ये गलत है, ऐसा नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि टाटा के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए चार कंपनियां काम करती है। हम्म, इलेक्ट्रिक व्हीकल, आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल से मतलब है ना, इलेक्ट्रिक व्हीकल। लेकिन लोग बोलेंगे नहीं मुझे टाटा मोटर से मतलब है। टाटा मोटर से लोगों को इस वजह से मतलब है क्योंकि स्टॉक का प्राइस ऊपर जा रहा है। कल के डेट में अगर टाटा मोटर वहाँ से अस्सी परसेंट का गिर जाए तो सर सब लोग छोड़ देंगे उसको। याद रखिए टाटा मोटर इस वजह से अच्छा नहीं है क्योंकि टाटा अच्छा कार बनाती है। टाटा मोटर इस वजह से अच्छा है क्योंकि इसका शेयर का प्राइस ऊपर गया। अब लोग बोलेंगे भाई ऐसा थोड़ी होता है, तो जो स्टॉक नाइन्टी परसेंट गिरा हुआ है उसको खरीद के दिखा दो, फिर नहीं खरीदेंगे। पूछिए क्यों? प्रॉब्लम है भाई। याद रखिए कि जो स्टॉक भाग रहा है वही स्टॉक अच्छा होता है लोगों के नज़र से, मेरे नज़र से नहीं। मेरे नज़र से बिजनेस अच्छा होता है। तो टाटा मोटर तो है, तो टाटा मोटर सर अकेली नहीं है, टाटा मोटर के अंदर बहुत सारी कंपनियां हैं सर, बहुत सारी कंपनियां हैं। या तो फिर वो उसको डी डिमर्जर करेंगे सर उसको, या तो फिर बहुत सारे ऐसी कंपनियां हैं जो टाटा मोटर के लिए काम करती है, तो हो सकता है कि लगभग उसका लिस्टिंग होगा आने वाले दिनों में, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक, ये तो टाटा मोटर आपको पता है, दो और बताने जा रहा हूँ। एक और ऐसी कंपनी है, मैं टोटल चार बोल रहा हूँ, ठीक है, लेकिन एक और ऐसी कंपनी है जिसके बारे में मैंने वीडियो बना दिया है। जितने लोगों को पता है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, इससे ये तो पता चलेगा कि हाँ लोग टाटा के इलेक्ट्रिक व्हीकल वाले कंपनियों के बारे में जानकारी रखते हैं, ना कि जो कंपनी प्रॉफिट दे रही है उनके बारे में जा, जानकारी अच्छा रखते हैं लोग, ठीक है। तो आप कमेंट करके बताइए, अगर नहीं भी पता है तो आप नो लिखेंगे तो भी चलेगा, ताकि मैं आने वाले दिनों में फिर से आपको दोबारा वीडियो बना के आप अपडेट करके आपको बता दूंगा। यहाँ पर देखिए टाटा के आठ और आईपीओ आने वाले हैं, ठीक है, उनके लिए प्लानिंग बहुत सारी चीज़ें चल रही है, तो उसके लिए देखिए डेट आज के डेट में ही खबर आई है, सही, ठीक है, आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन सर ये टोटल एट में से ना दो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए काम करते हैं, इसके लिए मैं टोटल वीडियो बना चुका हूँ, आप चाहो तो जाकर चैनल पर देख लीजिएगा, या आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा तो नोटिफिकेशन आपके पास आ गया होगा, वहाँ जाके देख सकते हैं। तो ये टोटल एट जो है ना सर, एट में से दो ऐसे हैं जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए काम करते हैं। मैंने सोचा कि आजकल के डेट में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वाली चीज़ें ज़्यादा चल रही है और लोग ज़्यादातर टाटा मोटर को ध्यान भी देते हैं। मैंने सोचा ये तो और अच्छी बात है, दो और आ जाएगी कंपनी तो लोग वहाँ पर और ध्यान देंगे सर। तो देख लीजिए, ठीक है, कंपनी का नाम सबसे पहले टाटा पैसेंजर इलेक्ट्रिक, ठीक है, जो मोबिलिटी आप देखने को यहाँ पर मिल रहा है सर। यहाँ पर बताया जा रहा टाटा ग्रुप इज़ एक्टिवली, यहाँ पर देख सकते हो कंसिडरिंग लिस्टेड, तो जो लिस्टेड है वो ठीक है, लेकिन सर जो अनलिस्टेड है उसको लिस्ट करने की तैयारी है, ठीक। इट्स इलेक्ट्रिक व्हीकल बिजनेस बताया जा रहा है, टाटा ईवी, ठीक है, In the next in the next one to two year, एक से दो सालों में मान लेते हैं। इट इज़ यहाँ पर जो रिपोर्टेड बताया जा रहा है that IPO of Tata passenger electric mobility जो आपको देखने को मिल जाएगा, a subsidiary of Tata motor, ये टाटा मोटर का सब्सिडरी है, ये है मैमंट, ठीक है। हो सकता है प्रोनाउंसिएशन रॉन्ग हो, लेकिन इसका मतलब होता है सर बहुत बड़ा, विशाल, very big size of 1.2 billion dollar का, इतना बड़ा, इतना बड़ा अमाउंट का आपको देखने को मिल जाएगा सर, सोच लीजिए। तो सर इलेक्ट्रिक व्हीकल में सर केवल टाटा मोटर नहीं, टाटा मोटर के अंदर बहुत सारी कंपनियां हैं सर। अगर वो डीमर्ज होना स्टार्ट हो गई या जो लोग लिस्ट नहीं है वो लिस्ट होना स्टार्ट हो गया, तो समझो कि सर मतलब एक तरीके से मतलब क्या ही बोलूँ मैं, तो मेरे लिए स्पीचलेस आप समझो, बहुत अच्छा रहेगा। और वो सारे जब स्टॉक आएंगे तो सर अलग ही टाइप के आपको आपको तेज़ी भी देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक व्हीकल से ही रिलेटेड रहेगा। और इसको हल्के में मत लीजिएगा सर, हल्के में क्यों नहीं लेने के लिए बोला जा बोला जा रहा, पाँच घंटे पहले, तीन घंटे पहले, चार घंटे पहले यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। क्या बताया जा रहा है, Tata passenger electric mobility hand, यहाँ पर आपको जो बताया जा रहा है, ठीक है, H P C L join hand to build E V charging infra. Electric vehicle का जो चार्जिंग इंफ्रा सर बनाने के लिए इन्होंने सर जो है मतलब समझ लो जॉइंट वेंचर भी है। ये एक बहुत क्या मतलब बहुत बड़ी खबर है सर। जब मतलब मान लीजिए कि Market में ये लिस्ट नहीं है और इतने बड़े बड़े काम कर रहा है सर, कल के डेट में अगर मान लेते हैं आज ये Market में लिस्ट होता तो ये जो टाटा का ईवी वाला जो दूसरा स्टॉक है सर एकदम बूम बूम भागता हुआ नजर आ जाता। कितने लोगों को लग रहा है कि भाई ये जो टाटा का और भी जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वाले जो स्टॉक दो मतलब ईवी वाले जो और दो कंपनी आने वाले हैं वो बहुत खतरनाक साबित हो सकता है। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपका एक एक कमेंट बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा सर, क्योंकि जब आप कमेंट देखो कमेंट करने से कोई पैसे वैसे नहीं मिलते, कुछ लोग समझते नहीं है, ठीक है। कमेंट करोगे तो आपको पता चलेगा, मुझे पता चलेगा, आप सभी लोगों को पता चलेगा कि हाँ किसकी राय क्या है, किसकी राय क्या नहीं है करके। ऐसा है सर, कुछ गलत है तो वो भी सामने आएगा, कुछ अच्छा है तो वो भी सामने आएगा। कि आपको भी सोचना चाहिए, अगर आपको इस कंपनी के बारे में या कुछ पता है तो अगर आप कुछ जानते हो तो अगर आप कमेंट करते तो और लोगों को पता चलेगा, तो सर उनको भी थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। तो एक दूसरे के लिए यहाँ पर काम करना है सर। और ये कंपनी जो बोल रही है कि सर जो जो चार्जिंग के लिए ये सर जो पार्टनरशिप कर रही है ना सर, अक्रॉस द इंडिया, पूरे इंडिया के लिए सर, ऐसा नहीं किसी स्टेट को या किसी जगह को। कभी कभी अगर आप लोगों ने देखा होगा कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के चार्जिंग स्टेशन के लिए जो है ना कुछ कंपनियों को ऑर्डर मिलता है, लेकिन सर वो क्या होता है, एक छोटी सी जगह में होता है, छोटी सी दायरे में। ये टाटा बोला सर पूरे इंडिया के कोने कोने में लगा दूंगा, पूरे इंडिया के कोने कोने एक ही बार में सर। ये इतना बड़ा काम ये लोग एक ही बार करने जा रहे हैं। तो ये अगर मान लेते हैं ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वाला जो रिलेटेड है, ज़रूरी नहीं है वही है, लेकिन ईवी देख सकते हो, ठीक है। तो रिलेटेड अगर ये Market में आ जाता है तो सर समझ लीजिए कुछ बड़ा हो जाएगा फिर। जहाँ पर बताया जा रहा है कि सर जो टाटा है ना वो 68% Market शेयर होल्ड करता है, और ये एचपीसीएल के साथ मतलब जो पार्टनरशिप करके ये उनका जो टारगेट है 5000 ईवी जो चार्जिंग स्टेशन है ना सर, दिसंबर 2024 तक ये लगा देना है सर। तो अगर आप देखोगे तो सर यही मतलब कुछ महीने में ये काम कर देंगे और उसके बाद देखेंगे तो अगले साल का अगला टारगेट रहेगा सर। तो ये सारी देखो टेक्नोलॉजी कौन प्रोवाइड करेगा, तो सर टाटा। जगह, मेंटेनेंस, देखभाल और लगभग जो लेबर चार्जेस या जो होता है वो कौन प्रोवाइड करेगा सर, तो एच पी सी एल जो ये कंपनी है, ठीक है, वो प्रोवाइड करेगी यहाँ पर। तो ये कुछ बड़े लेवल पे काम होने जा रहा है। तो टाटा जो है सर बहुत सारे आईपीओ लॉन्च करने के फेर में है, बहुत सारे बहुत सारे आईपीओ लाने की, की कोशिश कर रहे हैं टाटा ग्रुप की तरफ से। अब ऐसा नहीं है कि कल ही आ जाएगा परसों आ जाएगा, वन बाई वन आएगा, सब एक एक करके आएगा। तब तक हमें थोड़ा पेशेंस रखना चाहिए और पैसे बचा के रखना चाहिए। और लास्ट वाला ये है सर जो इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए काम करता है, टाटा का ही है सर, ठीक है। टाटा ऑटोकॉम जी वाई बैटरीज आपको देखने को मिल रहा है सर। तो ये भी कंपनी है सर, जॉइंट वेंचर कर रही है टाटा के साथ, ये कंपनी जो काम कर रही है सर, ठीक है। ऑटोकॉम जो आपको देखने को मिला जो बैटरी है टाटा के साथ जॉइंट वेंचर कर रही है, ठीक है। और ये कंपनी करती क्या मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ये जो कंपनी है ना सर, मतलब इंडिया के अंदर सारे टाइप के बैटरी बनाती है, सभी टाइप के बैटरी बनाती है सर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वालों के लिए। इंडिया के अंदर कोई भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स है, जितने भी टाइप के हैं, काइंड हैं, सभी टाइप के लिए इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए ये बैटरी बनाती है सर, ऐसा है। यहीं पे आपको बताया जा रहा, टर्नओवर बताया जा रहा three point four billion dollar, बहुत बड़ा अमाउंट है ये। ये देख लीजिए कंपनी क्या करती है, मैन्युफैक्चरिंग बताया जा रहा इंटायर रेंज ऑफ ये जो ऑटोमेटिक बैटरी आपको देखने को मिला, passenger car, utility vehicle, commercial vehicle और भी चाहे जो भी हो सर, सबके लिए देख लीजिए। तो ये कंपनी ये काम करने की कोशिश करती है। मतलब आप सोच लो टाटा क्या बोलना चाहता है, ध्यान से सुनिए। टाटा बोलना चाहता है कि भाई देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाना है, हाँ, तो उसके लिए सर चार्जिंग स्टेशन भी बनाना होगा, वो भी मैं बनाऊंगा, ठीक है। बैटरी चाहिए होगा, अच्छा खासा बैटरी चाहिए होगा, है कि नहीं है, तो वो भी टाटा बनाएगा, व्हीकल भी टाटा बनाएगा, चार्जिंग स्टेशन भी टाटा बनाएगा, सब कुछ आपको बना कर देगा सर। क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में प्रॉब्लम क्या है ना सर, आप कार कितना भी महंगा खरीद लो, मान लेते हैं आपने कार खरीद लिया पचास लाख रुपए का, ठीक है, और सर आपका बैटरी डाउन हो गया दो घंटे में, तो लोगों को प्रॉब्लम हो जाएगा। तो लोग वहाँ से ही बैटरी वाली वहाँ से ही खरीदेंगे जिसका बैटरी एकदम स्ट्रॉन्ग हो सर, और चार्जिंग। क्योंकि सर देखो अब पेट्रोल क्या होता था, कोई भी दे दो भाई चलेगा, पाँच दो मिनट का काम रहता है, दो मिनट क्या सर एक मिनट भी लगता था, पेट्रोल दे दो चलो जाओ, है कि नहीं है। किसी भी पेट्रोल पंप में सेम पेट्रोल मिलेगा। लेकिन सर चार्जिंग स्टेशन और चार्जर की बात करते हैं, जैसे कि अगर आप देखोगे एप्पल का मोबाइल खरीदोगे ना सर, तो मतलब उसके अंदर जो ब्रांड और क्वालिटी होता है ना वो अलग होता है। लेकिन आप एक नॉर्मल मोबाइल खरीदोगे ना सर, तो उनका ब्रांड और क्वालिटी एकदम अलग होता है। तो लोग चाहते हैं कि भाई अगर मैं कहीं दूर जा रहा हूँ तो मेरा चार्ज भी अच्छा रहे और लगभग ऐसा चार्जिंग स्टेशन ढूंढो तो हर जगह अवेलेबल हो, तभी तो जाकर सर लोग खरीदेंगे। तो ये चार्जिंग स्टेशन के लिए कंपनी काम करती है, देख लीजिए हम्म, इसका बिजनेस मॉडल। तो अल्टीमेटली सर ये एक बहुत बड़े लेवल में काम करने जा रहे हैं। तो कितने लोग जो हैं पैसा बचाना स्टार्ट कर रहे हैं आईपीओ सभी के लिए, सभी आईपीओ के लिए आप कमेंट करके बताइएगा।
और कितने लोगों को लिए लग रहा है कि ये जो कुछ बड़े बड़े अनाउंसमेंट हो रहे हैं टाटा ग्रुप की तरफ से, ये कुछ बड़े लेवल पे काम करेंगे सर? क्योंकि अगर आप देखोगे तो बैटरी बनाने वाली एक कंपनी है ग्रेविटा इंडिया, वो बैटरी रिसाइकिल करती है सर, और वो स्टॉक बहुत ऊपर गया है, बहुत ऊपर, अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दिया है सर। तो ये बैटरी से रिलेटेड जो भी काम काज होता है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है सर हर एक चीज़ में, क्योंकि सर लोग पेट्रोल नहीं इस्तेमाल करना चाहते, डीजल नहीं इस्तेमाल करना चाहते, कोल नहीं इस्तेमाल करना चाहते, तो सर पावर, तो पावर को सर स्टोर करने के लिए जो चाहिए होता है सर वो होता है बैटरी। भले ही मान लीजिए इस बैटरी में ना स्टोर किया जाए, कोई और अलग टाइप का बैटरी हो वहाँ पर स्टोर किया जाए, चलेगा, लेकिन सर स्टोर तो किया जाएगा बैटरी में। तो जिस अगर फ्यूचर जनरेशन में नए जम, नए ज़माने के बैटरी आ जाते हैं तो सर होगा क्या कि जितने भी पुराने ज़माने के बैटरी तो वो खत्म हो जाएंगे। तो जितने भी कंपनी थे सर, ठीक है, पुराने ज़माने वाले चले गए, लेकिन फिर टाटा क्या करेगा, नया इन्वेस्टमेंट करके नया बैटरी बनाना स्टार्ट कर देगा। इसको बोलते हैं सर बिजनेस में चेंजेस होते रहते हैं, इवैल्यूएशन होते रहते हैं, इनोवेशन होते रहते हैं, इस वजह से। तो ये दो ऐसे स्टॉक्स थे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए काम करेंगे, रिलेटेड मान लीजिए काम करेंगे टाटा मोटर भी। और एक कंपनी है जिसके लिए मैंने वीडियो बनाया था, वो बहुत छोटा पेनी स्टॉक्स था, उसके लिए भी मैंने वीडियो बना के आप लोगों को बता रखा था। अगर आपको याद नहीं है तो आप कमेंट कीजिए, फिर मैं कुछ दिनों के बाद फिर मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन मैंने बता दिया था। टोटल चार कंपनियां हैं सर जो इससे रिलेटेड काम करती है, इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड। दो का आईपीओ आना बाकी है, दो मार्केट में लिस्ट है, एक ही लोगों को पता है, दूसरा वाला लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं।